नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पर। देखिए यूपीएसआई की वैकेंसी काफ़ी समय से पेंडिंग में थी और आज आपका इंतज़ार वो ख़त्म हुआ। एसआई की वैकेंसीज़ के लिए आप देख सकते हैं, बिल्कुल ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसमें अगर आप टोटल जॉब देखें तो एसआई की आपकी है नौ हज़ार सत्ताईस, ठीक है। प्लाटून कमांडर की आपकी है चार सौ चौरासी, पीएससी की हैं तेईस और अग्निशमन द्वितीय अधिकारी की हैं, ठीक है, वही आपका तेईस है। ये तो टोटल आपका ऐड करके हुआ नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस, जो कि मेरे हिसाब से ठीक ठाक है, ठीक है। पिछली बार वैकेंसीज कम थी, I think चार से पाँच हज़ार के बीच थी ना शायद, मेरे हिसाब से मुझे इतना याद नहीं है। बस इस बार आपकी नौ हज़ार के आसपास है, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं। अब इसको अच्छे से हम लोग समझेंगे, ठीक है। चलिए पहला पॉइंट देखते हैं का उप निरीक्षक मीन्स एसआई पुलिस के पदों की श्रेणीवार विवरण। तो जनरल में वैकेंसी है तीन हज़ार छः सौ तेरह, ठीक है। ईडब्ल्यू एस में आपका हो जाएगा नौ सौ दो वैकेंसीज हैं आपकी, ठीक है। और ओबीसी में आपका है दो हज़ार चार सौ सैंतीस और एससी में आपका एक हज़ार नौ सौ पचानवे और एसटी में आपका है एक सौ अस्सी, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं, तो आप इसको ऐसे मान के चलिएगा आपकी नौ हज़ार सत्ताईस वैकेंसी एसआई की है, ठीक है। और अलग अलग उसमें पीएससी में आपका, ठीक है, अधिकारी लेवल पर है, वो चीज़ अलग है, आप आप अच्छे से देख सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड करके आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं ज़रा, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, अच्छे अच्छे एक एक पॉइंट को हम लोग अच्छे से समझेंगे। चलिए आपका टू पॉइंट वन पॉइंट दिया गया क्या कि आपका आवेदन स्टार्ट होंगे कब, एक अप्रैल से, ठीक है। तो अभी समय आज आपका ट्वेंटी फाइव है, तो एक अप्रैल से आपके शुरू होंगे, पूरा आपका एक महीना चलेगा तीस अप्रैल तक, ठीक है। और देखिए एग्ज़ाम क्या है, आप समझते हैं कि यूपी लेवल का एग्ज़ाम है, चार से पाँच महीने तो आसानी से हो जाएंगे, तब आपका एग्ज़ाम होगा, तो अच्छे से तैयारी आप कर सकते हैं। अच्छा, आवेदन शुल्क किसी भी अभ्यर्थी, कोई भी हो आपका S C S T O B C कोई भी हो जनरल, आपसे चार सौ रुपये लिए जाएंगे। और पहले भी आपका चार सौ रुपये था, ठीक है। आप ज़रा देख सकते हैं, ये आपका पॉइंट था टू पॉइंट टू, ये फीस के लिए दिया गया। टू पॉइंट वन आपका डेट दी गई है और टू पॉइंट टू आपका फीस के लिए दिया गया। आगे चलिए, एक एक पॉइंट को यहाँ पर करेंगे क्लियर। अब यहाँ पर देखिए आपसे एलिजिबिलिटी आपसे पूछी गई है, तो एसआई के लिए अगर आप थ्री पॉइंट वन का सॉरी थ्री पॉइंट टू का का पॉइंट देखेंगे तो एसआई के लिए आपसे ये कहा गया, आप किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी स्ट्रीम से आप डिग्री हो आपके पास, ठीक है। और अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए आपसे डिग्री होनी चाहिए, बट आपकी साइंस में, ठीक है, जैसे कि आपका बीएससी हो गया, ये आपके पास होना चाहिए। विज्ञान से स्नातक पूछा गया इसमें, ठीक है। चलिए अब देखिए काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट, अभी एक वीडियो जो मैंने डाला हुआ था उसमें एक कमेंट आया था कि सर क्या ओ लेवल कंपलसरी है? तो देखिए ओ लेवल कंपलसरी नहीं है। ओ लेवल कब काम में आपका आएगा, मान लीजिए दो स्टूडेंट हैं, दोनों के मार्क्स मान लीजिए 350 350 है, 350 50 दोनों के हैं, ठीक है। तब आप क्या होगा, उस कंडीशन में उस व्यक्ति को पहले लिया जाएगा, उस स्टूडेंट को पहले लिया जाएगा जिसके पास ओ लेवल का डिप्लोमा होगा। ये इसमें दिया गया, कोई कंपलसरी नहीं है। अगर आपके पास भले किसी स्टूडेंट के पास, मान लीजिए 350 वाले स्टूडेंट के पास ओ लेवल का डिप्लोमा है, उसके नंबर 350 हैं और आपके नंबर 351 है, तो आपको पहले लिया जाएगा। उसका कोई रोल नहीं है कि वो ओ लेवल का डिप्लोमा किया हुआ है। जब नंबर सेम होंगे ना तब उसको पहले लिया जाएगा जिसके पास डिप्लोमा है, ठीक है। तो ये आपको तीन पॉइंट दिए गए, तीन पॉइंट में जिसकी भी वो सर्टिफिकेट होगा उसको पहले लिया जाएगा, ठीक है। देखिए 3.3 का फर्स्ट सेकंड थर्ड पॉइंट अगर आप देखेंगे तो इस टाइप से दिया गया है। सेकंड आप देखिएगा 3.4 पॉइंट आपका है, 3.4 की भर्ती के लिए आवश्यक है कि, अब यहाँ पर बात आ रही है एज की, तो 21 से लेकर 28 वर्ष तक के स्टूडेंट इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। जनरल वाले, मैं जनरल की बात कर रहा हूँ, जिसका जन्म 1 जुलाई 2021 से इसका काउंट होगा, ठीक है, इससे काउंट होगा। अभी मैं आपको एक चीज़ और समझाऊंगा मैं आपको कि आप एज कैसे निकालेंगे, उसका वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और देखेंगे कि जिसका जन्म 1/7/1993 से पहले ना हो और 1/7/2000 के बाद ना हुआ हो, इनके बीच में जिसका भी जन्म है वो फॉर्म को फिल कर सकते हैं। मैं जनरल की बात कर रहा हूँ, जरा फिर से सुनिए, मैं जनरल की ही बात कर रहा हूँ क्योंकि एस सी ओ बी सी को आपको छूट दी जाएगी। आगे देखिए, परंतु यह अब इसके आप नीचे जब पढ़ेंगे ना, तो परंतु यह कि अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात और ऐसी अन्य श्रेणियों के अभ्यर्थियों की दशा में उच्चतर आयु सीमा उतने वर्ष अधिक होगी जितनी रिक्तियों की अधिसूचना के समय अधिनियम और लागू सहकारी आदेशों के निर्दिष्ट की जाएगी। तो ये आगे आपको दिया जाएगा कि कितने की आपको छूट मिलेगी, ठीक है। अगर आपका है 3.5 कैरेक्टर के ऊपर है वो बात अलग है, ठीक है। वैवाहिक स्थिति ये आप पता ही है, इसको आप अच्छे से रीड कर लीजिए खुद से। अच्छा चलिए हम बात करते हैं 4.1 पॉइंट पे, ठीक है। ऑनलाइन लिखित परीक्षा, इसमें आपका क्या होगा, ऑनलाइन में आपका 400 अंक की 400 अंकों की लिखित परीक्षा होगी, वो भी ऑनलाइन होगी, यहाँ पर स्पष्ट किया जा चुका है। और इसमें चार टॉपिक रहेंगे आपका, सामान्य हिंदी 100 अंक का, मूल विधि संविधान सामान्य ज्ञान आपका 100 अंक का, ठीक है, संविधान इसमें ज़्यादा पूछा जाएगा। संख्यात्मक और मानसिक योग्यता परीक्षण मतलब आपका जो मैथ का पोर्शन है वो भी 100 अंक का आपका रहेगा। और रीजनिंग, रीजनिंग तो आप अगर आपने पिछला एग्जाम दिया होगा एसआई का तो आप देख सकते हैं कितना टफ पूछा गया था रीजनिंग, टोटल बैंकिंग लेवल की पूछी गई थी, ठीक है। सिलेबस भी आपको आगे दिया जाएगा, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 400 अंकों का एग्जाम होगा, जिसमें कि 2 घंटे की परीक्षा आपकी होगी, 2 घंटे की होगी। और यहाँ पर दूसरा पॉइंट और देखिए, अभ्यर्थियों की संख्या के अनुसार ऑनलाइन लिखित परीक्षा एक ही डेट में और एक से अधिक पालियों में अथवा एक से अधिक डेट में आपका हो सकता है। एक डेट में भी हो सकता है अगर कम स्टूडेंट रहेंगे, हालांकि कम तो स्टूडेंट नहीं होने वाले, ज़्यादा स्टूडेंट होंगे, तो एक से ज़्यादा डेट में, जैसे कि उस बार आई थिंक जो है शायद एक सप्ताह या आई थिंक दो डेट में आपका एग्ज़ाम हुआ था, मुझे अच्छे से याद नहीं है, आई थिंक दो ही एग्ज़ाम में हुआ था। तो देखते हैं जितने स्टूडेंट ज़्यादा फॉर्म फिल करेंगे उतना ज़्यादा आपका एग्ज़ाम लंबा चलेगा। तो ये आपका हो गया यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, एक सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, अलग अलग पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, अलग अलग पर्टिकुलर टॉपिक में आपको क्या करना चाहिए कि 35% आपको मार्क्स लाने पड़ेंगे, ये कंपलसरी है। यानी कि हिंदी में आपको 35 नंबर लाना पड़ेगा, 35% है ना, जैसे 100 नंबर का हिंदी है तो आपको 35 नंबर कंपलसरी है लाना। इसके बावजूद क्या होगा कि 50% ओवरऑल, जैसे आपका 400 अंकों का प्रश्न आएगा ना, तो आपको 200 अंक लाने पड़ेंगे, तभी आप इसके लिए पात्र होंगे, तभी आप फिजिकल की तैयारी करेंगे या फिजिकल में आप पहुंच पाएंगे, ठीक है। ज़रा फिर से समझिए, मैथ में आपको 35 नंबर लाने पड़ेंगे 100 में से, ठीक है। अगर आप यहाँ पर थर्ड पॉइंट पढ़ते हैं तो आप यहाँ, यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको हिंदी में 35 चाहिए, आपको मैथ में 35 चाहिए, आपको जो है जीके में 35 चाहिए, इस तरह से आपको हिंदी में 35 चाहिए, सभी में 35 35, ओवरऑल आपका ओवरऑल 200 मार्क्स आपके होने चाहिए, तभी आप रनिंग में पहुंच पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आप इसमें ये भी दिया गया कि अगर आप कोई क्वेश्चन रॉन्ग होता है तो उसको आप जो है उसमें अप्लाई करेंगे, फिर उसको देखा जाएगा, ये सभी बातें हैं, इनको बाद में भी देख सकते हैं। अच्छा चलिए, अब यहाँ पर देखिए हाइट की बात करेंगे। फिजिकल आपको क्या चाहिए, तो ऊंचाई है वो आपकी चाहिए 168 सेंटीमीटर, ठीक है, जो कि आपका सामान ओबीसी और एससी वालों के लिए, और एसटी वालों के लिए 160 सेंटीमीटर चाहिए, ठीक है। सीना आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। लेडीज़ के लिए हाइट चाहिए 152, ठीक है, और एसटी गर्ल्स के लिए चाहिए 147।